नमस्ते दोस्तों, आइए सुनते हैं आचार्य चतुरसेन शास्त्री के द्वारा लिखी हुई कहानी, बड़ी बेगम। दिन ढल गया था और ढलते हुए सूरज की किरणें दिल्ली के बाजार में एक नई रौनक पैदा कर रही थीं। अभी दिल्ली नई बस रही थी। आगरे की गर्मी से घबराकर बादशाह शाहजहां ने जमुना के किनारे अर्धचंद्राकार यह नया नगर बसाया था। लाल किला और जामा मस्जिद बन चुकी थी और उनकी भव्य छवि दर्शकों के मन पर स्थायी प्रभाव डालती थी। फैज बाजार में सभी उमीर उमरावों की हवेलियां खड़ी हो गई थीं। इस नए शहर का नाम शाहजहानाबाद रखा गया, परंतु पठानों की पुरानी दिल्ली की बस्ती अभी तक बिल्कुल उजाड़ नहीं हो चुकी थी, बल्कि कहना चाहिए कि शाहजहानाबाद के लिए बहुत सा मलबा और सामान पुरानी दिल्ली के मालहात के खंडहरों से लिया गया था, जो पुराने किले के हौज खास और कुतुब मीनार तक फैले हुए थे। नदी की दिशा को छोड़कर बाकी तीनों ओर सुरक्षा के लिए पक्की पत्थर की शहरपनाह बन चुकी थी, जिसमें बारह द्वार और सौ सौ कदमों पर बुर्ज बने हुए थे। शहरपनाह के बाहर पाँच छह फुट ऊंचा कच्चा पूर्वा था। सलीमगढ़ का किला बीच जमुना में था, जो एक विशाल टापू सा प्रतीत होता था और जिसे बारह खंभों वाला पुख्ता पुल लाल किले से जोड़ता था। अभी इस नगर को बने तीस ही बरस हुए थे, फिर भी यह मुगल साम्राज्य की राजधानी के अनुरूप शोभायमान नगरी की सुषमा धारण करता था। शहरपनाह नगर और किले दोनों को घेरे थी। यदि शहर की उन बाहरी बस्तियों को जो दूर तक लाहौरी दरवाजे तक चली गई थीं और उस पुरानी दिल्ली की बस्तियों को जो चारों ओर दक्षिण पश्चिम भाग में फैली थी मिला लिया जाए तो जो रेखा शहर के बीचों बीच खिंच जाती थी वो साढ़े चार या पाँच मील लंबी होती थी। बागात यह विवरण पृथक है जो सब शहजादों, अमीरों और शहजादियों ने पृथक पृथक लगाए थे। शाही महलसरा और मकान किले में था। किला भी लगभग अर्धचंद्राकार था। इसकी तली में जमुना नदी बह रही थी। यहीं खड़े होकर सरदार, अमीर और Hindi यहीं खड़े होकर सरदार, अमीर और हिंदू राजाओं की फौजें झरोखे में खड़े बादशाह के दर्शन किया करते थे। किले की चार दीवारें भी पुराने ढंग के गोल बुर्जों की वैसी ही थी जैसे शहर पनाह की दीवार थी। यह ईंटों और लाल पत्थर की बनी हुई थी। इस कारण शहर पनाह की अपेक्षा इसकी शोभा कुछ अधिक थी। शहर पनाह की अपेक्षा यह अधिक ऊंची और मजबूत भी थी। उस पर छोटी छोटी तोपें चढ़ी हुई थी जिनका मुंह शहर की ओर था। नदी की ओर छोड़कर किले के सब ओर गहरी खाई थी जो जमुना नदी के पानी से भरी हुई थी। इसके बांध खूब मजबूत थे और पत्थर के बने थे। खाई के जल में बहुत सारी मछलियां भी थीं। खाई के पास ही एक भारी बाग था जिसमें भांति भांति के फूल लगे थे। किले की सुंदर इमारत के आगे सुशोभित यह बाग अपूर्व शोभा विस्तार करता था। इसके सामने एक शाही चौक था जिसके एक ओर किले का दरवाजा था और दूसरी ओर शहर के दो बड़े बड़े बाजार आकर समाप्त होते थे।
किले पर जो राजा, रजवाड़े और अमीर पहरा देते थे, उनके डेरे, तंबू और खेमे इसी मैदान में लगे हुए थे। इनका पहरा केवल किले के बाहर ही था। किले के भीतर उमरा और मनसबदारों का पहरा होता था। इसके सामने ही शाही अस्तबल था, जिसमें अनेक कोतल घोड़े मैदान में फिराए जा रहे थे। इसी मैदान के सामने ही तनिक हटकर गुजरी लगती थी, जिसमें अनेक हिंदू और ज्योतिषी नजूमी अपनी अपनी किताबें खोले और धूप में अपनी मैली शतरंजी बिछाए बैठे थे। ग्रहों के चित्र और रमल फेंकने के पासे उनके सामने पड़े रहते थे। बहुत से मूर्ख स्त्रियाँ सिर से पैर तक बुरका ओढ़े और चादर में शरीर को लपेटे उनके निकट खड़ी थीं और वे उनके हाथों को भली भांति देखकर पाटी पर लकीरें खींचते तथा अंगुली के पोर पर गिनते उनका भविष्य बताकर पैसे ठग रहे थे। इन्हीं ठगों में एक दोगला पोर्चुगीज बड़ी ही शांत मुद्रा में कालीन बिछाए बैठा था। इसके पास स्त्री पुरुषों की भारी भीड़ लगी थी, पर वास्तव में वह गोरा धूर्त बिल्कुल अनपढ़ था। उसके पास एक पुरानी जहाजी दिग्दर्शक यंत्र था और एक रोमन कैथोलिक की सचित्र प्रार्थना पुस्तक थी। वह बड़े ही इत्मीनान से कह रहा था, यूरोप में ऐसे ही ग्रहों के चित्र होते हैं। पीछे जिन दो बाजारों की यहाँ चर्चा हुई है, जो किले के मैदान में आकर मिले थे, वहीं एक सीधा और प्रशस्त बाजार चांदनी चौक था, जो किले से लगभग 25-30 कदम के अंतर से आरंभ होकर पश्चिम दिशा में लाहौरी दरवाजे तक चला जाता था। बाजार के दोनों ओर मेहराबदार दुकानें थीं, जो ईंटों की बनी थीं तथा एक मंजिला थीं। इन दुकानों के बारामदे अलग अलग थे और इनके बीच में दीवारें थीं। यहीं बैठकर व्यापारी अपने अपने ग्राहकों को पटाते और माल असबाब दिखाते थे। बारामदे के पीछे दुकान के भीतरी भाग में माल असबाब रखा जाता था और रात को बारामदे का सामान भी उठाकर वहीं रख दिया जाता था। इनके ऊपर व्यापारियों के रहने के घर थे, जो बहुत सुंदर प्रतीत होते थे। नगर के गली कूचे में मनसबदारों, हकीमों और धनी व्यापारियों की हवेलियाँ थीं, जो बड़े बड़े मोहल्लों में बटी हुई थीं। बहुत सी हवेलियों में चौक और बगीचे इत्यादि भी थे। बड़े बड़े मकानों के आसपास बहुत मकान घास फूस के भी थे, जिसमें खिदमतगार और नानबाई इत्यादि रहते थे। बड़े बड़े अमीरों के मकान नदी के किनारे शहर के बाहर थे, जो खूब कुशादा, ठंडे, हवादार और आरामदेह थे। उनमें बाग, पेड़, हौज, दालान इत्यादि सभी थे तथा छोटे छोटे फव्वारे और तहखाने भी थे। इनमें बड़े बड़े पंखे लगे हुए थे और खस की टट्टियाँ भी लगी थीं। उन पर गुलाम और नौकर पानी छिड़का करते थे। बाजार की दुकानों में जीन्सें भरी थी। पश्मीना, कमखाब, जरीदार मंडीले और रेशमी कपड़े भरे पड़े थे। एक बाजार तो सिर्फ मेवों का ही था, जिसमें ईरान, समरकंद, बलख, बुखारा के मेवे, बादाम, पिस्ता, किशमिश, बेर, शफ्तालू और भांति भांति के सूखे फल और रुई के तहों में लिपटे बढ़िया अंगूर, नाशपाती, सेब, सरदे भरे पड़े थे। नानबाई, हलवाई, कसाईयों की दुकानें गली गली के अंदर थीं।
चिड़िया बाजार में भांति भांति की चिड़िया, मुर्गी, कबूतर, तीते, मुर्गाबियां बहुतायत से बिक रही थीं। मछलियों के बाजार में मछलियों की भरमार थी। अमीरों के गुलाम ख्वाजसरा व्यस्त भाव से अपने अपने मालिकों के लिए सौदे खरीद रहे थे। बाजार में ऊंट, घोड़े, बहली, रथ, तामझाम, पालकी और मियानों पर अमीर लोग आ जा रहे थे। चित्रकार, नक्काश, जड़िए, मीनाकार, रंगरेज और मनिहार अपने अपने कामों में लगे थे। इस वक्त चांदनी चौक में एक खास चहल पहल नजर आ रही थी। इस समय बहुत से बरकंदाज, प्यादे, भिश्ती और झाड़ बरदार फुर्ती से अपने काम में लगे हुए थे। बरकंदाज और सवार लोगों की भीड़ हटाकर रास्ता साफ कर रहे थे और झाड़ बरदार सड़कों का कूड़ा करकट हटा रहे थे। दुकानदार चौकन्ने होकर अपने अपने दुकानों को आकर्षक रीति पर सजाए उत्सुक बैठे थे। इसका कारण यह था कि आज बड़ी बेगम की सवारी किले से इसी राह आ रही थी। बादशाह की बड़ी लड़की जहां आरा शाही हलकों में बड़ी बेगम के नाम से प्रसिद्ध थी। वह विदुषी, बुद्धिमती और रूपसी स्त्री थी। वह बड़े प्रेमी स्वभाव की थी, साथ ही दयालु और उदार भी थी। बादशाह ने उसे जेब खर्च के लिए तीस लाख रुपए सालाना नियत किए थे तथा उसके पानदान के खर्च के लिए सूरत का इलाका दे रखा था, जिसकी आमदनी भी तीस लाख रुपए सालाना थी। इसके सिवा उसके पिता, उसके बड़े भाई अपनी गर्ज के लिए उसे बहुमूल्य प्रेम भेंट देते रहते थे। उसके पास धन रत्न बहुत एकत्रित हो गया था। वो खूब सज धज कर ठाठ से रहती थी। वह अंगूरी शराब की बहुत शौकीन थी, जो काबुल, फ्रांस और कश्मीर से मंगाई जाती थी। वो अपनी निगरानी में बढ़िया शराब बनवाती, जो अंगूरों में गुलाब और मेवनाट डालकर बनाई जाती थी। रात को कभी कभी वह इतने नशे में डूब जाती कि उसका खड़ा रहना भी संभव न हो सकता। उसे उठाकर शैया पर डाला जाता था। शाहजहां के शासनकाल में वही तमाम साम्राज्य पर शासन करती थी और इससे उसका नाम बड़ी बेगम प्रसिद्ध हो गया था। शाही मुहर इसी ताबे रहती थी। बड़ी बेगम पालकी पर सवार थी, जिस पर एक कीमती जरवक्त का पर्दा पड़ा था, जिसमें जगह जगह जवाहरात टके हुए थे। पालकी के चारों ओर ख्वाजसरा मोरछल और चंवर डुलाते हुए पालकी का घेरा डाले चले जा रहे थे। वे जिसे सामने पाते उसी को ढकेल कर एक ओर कर देते थे। बहुत से जार्जियाना गुलाम सुनहरे रुपहले डंडे हाथों में लिए जोर जोर से हटो बचो हटो बचो चिल्लाते चले जाते थे। उनके आगे भिश्ती तेजी से दौड़ते हुए सड़क पर पानी का छिड़काव करते जाते थे। मोरछलों और चंवरों की मूठ सोने और चांदी की जड़ाऊ थी। पालकी के साथ सैकड़ों बांदियां सुनहरे पात्रों में जलती हुई सुगंध लिए चल रही थीं और सबसे आगे दो सौ तातरी बांदियां नंगी तलवारें हाथों में लिए तीर कमान कंधे पर कसे सीना उभारे साफे बांधे चल रही थीं और सबसे पीछे एक मनसबदार घुड़सवार रिसाले के साथ बढ़ रहा था।
यह मनसबदार एक अति सुंदर युवक था। उसका रंग अत्यंत गोरा, आंखें काली और चमकदार तथा बाल घुंघराले थे। वह बहुमूल्य रत्न जड़ित पोशाक पहने था और इतराता हुआ सा अपने रिसाले के आगे आगे चल रहा था। उसका घोड़ा भी अत्यंत चंचल और बहुमूल्य था। यह तेजस्वी सुंदर मनसबदार नजावत खां था, जो शाह बलख का भतीजा और बुखारे शहजादा मशहूर था और बादशाह शाहजहां का कृपापात्र मनसबदार था। इस समय बहुत से अमीर उमरा चांदनी चौक की सैर को निकले थे। इन अमीरों के ठाठ भी निराले थे। किन्हीं के साथ दस बीस, किन्हीं के साथ इससे भी अधिक नौकर चाकर और गुलाम पैदल दौड़ रहे थे। अमीर घोड़े पर सवार ठुमकते धीरे धीरे पान कचरते हुए अकड़ कर चल रहे थे। कुछ चलते चलते ही पेचवान पर अंबरी तंबाकू का कश खींच रहे थे। साथ साथ खवास गंग जमनी काम की फर्शी हाथ में लिए दौड़ रहे थे। गुलामों में किसी के पास पानदान, किसी के पास उगलदान, किसी के पास इत्रदान। कोई सरदार की जड़ाऊ तलवार लिए चल रहा था और इस प्रकार अमीर का बोझ हल्का कर रहा था। परंतु ये अमीर चाहे जिस शान से जा रहे हों, जो ही बेगम की पालकी उनकी नज़र में पड़ती, उनकी सब शान हवा हो जाती। जो जहां होता, तुरंत घोड़े से उतरकर सड़क के एक कोने में अपने आदमियों सहित हाथ जोड़कर अदब से खड़ा हो जाता और पालकी की ओर मुंह करके तीन बार कोर्निश करता, जिसकी सूचना तुरंत बेगम को पालकी के भीतर दे दी जाती। इस प्रकार सूचना देने के लिए जो तरुण सरदार पालकी के साथ चल रहा था, वो एक प्रकार से किशोर वय का था। अभी पूरा तारुण्य उसके मुख पर प्रकट नहीं हुआ था। वह एक सुकुमार, सुंदर और सजीला किशोर था। वास्तव में यह शहजादी की उस्तानी का बेटा था, जिसका बचपन शहजादी के साथ महल सरा में बीता था और जिसे प्यार से शाही हरम में दूल्हा भाई कहते थे। यद्यपि इसकी हैसियत एक सेवक की ही थी, पर शहजादी की कृपा दृष्टि से यह ढीठ हो गया था और अपने को किसी शहजादे से कम न समझता था। उसके सब ठाट बाट भी शहजादों के समान ही थे। धीरे धीरे सवारी आगे बढ़ती जा रही थी। इसी समय सामने से एक हिंदू सरदार की सवारी आ गई। यह हिंदू सरदार बूंदी का हाड़ा राजा राव छत्रसाल था। इसकी अवस्था छब्बीस से अधिक न होगी। उसका उज्जवल श्यामल मुख, मूछों की पतली ऐठी हुई रेखा बड़ी बड़ी काली आंखें, गठीला शरीर और बाकी छटा देखते ही बनती थी। वह कमर में दो तलवारें बांधे था और उसके साथ पचासों सवार, पैदल सिपाही और नौकर चाकर सेवक और मुसाहिब चल रहे थे। दिल्ली में रहने वाले दरबारी उमरावों से इसकी छटा ही निराली थी। जो ही बेगम की सवारी उसकी दृष्टि में पड़ी, वह रास्ते से एक ओर हटकर घोड़े से उतरकर सड़क के एक कोने में 200 कदम के अंतर से खड़ा हो गया और ज्यों ही बेगम की सवारी उसके निकट आई, उसने जमीन तक झुककर तीन बार कोर्निश की। नकीब ने पुकार लगाई और दूल्हा भाई ने बेगम को इसकी सूचना दी।
शहजादी ने तुरंत अपनी सवारी आगे बढ़ाना रोक दिया और एक रत्न जड़ित कमखाब की थैली में रखकर पान का बीड़ा उसके पास भेज कर कहा कि वह भी सवारी के साथ रहकर उसे रौनक बख्शे। राव छत्रसाल ने फिर सवारी की ओर रुक करके सलाम किया और पान का बीड़ा आदरपूर्वक लिया और दो कदम पीछे हटकर खड़ा हो गया। सवारी आगे बढ़ी और यह हिंदू सरदार भी पालकी के पीछे पीछे अपने सवारों के साथ चला। दूल्हा भाई ने बेगम को इस बात की इत्तला दे दी। जो मनसबदार पालकी के साथ साथ चल रहा था, उसकी आंखों में इस हिंदू सवार को देखते ही खून उतर आया। परंतु इस तरुण राजा ने उसकी तनिक भी परवाह नहीं की। अपने घोड़े को ऐड़ देकर चार कदम आगे बढ़ाकर वह पालकी के पीछे चलने लगा। किला और शहर के बीच आज जहां दिल्ली का रेलवे स्टेशन और कंपनी बाग है, वहां इस बेगम ने एक सराय बनवाई थी। यह सराय उस समय भारतवर्ष भर में श्रेष्ठ इमारत थी। इसकी सारी इमारतें दुमंजिली और ऊपर बड़े बड़े आलीशान सुसज्जित कमरे बने थे, जिनमें देश देश के लोग ठहरते और तफरीह करते थे। सराय में नहाने के लिए पक्के हौज, नल और बड़े बड़े बावर्ची खाने बने थे। इस सराय के इंतजाम के लिए बेगम ने योग्य कर्मचारी नियुक्त किए थे। इस समय तक भी सराय समूची बनकर तैयार नहीं हो पाई थी और हजारों कारीगर और मिस्त्री उसमें चित्र विचित्र काम कर रहे थे। इस वक्त बेगम की सवारी इसी सराय की ओर जा रही थी। इसकी सूचना सराय के दारोगा को भी मिल चुकी थी और वहां बेगम के अगुवाई की धूम मची थी। सब राह बाट साफ करके छिड़काव किया गया था। बहुत से खोजे दास दासी अपने कामों में लगे हुए थे। इस समय सराय का वह भाग जहां बेगम तशरीफ रखने वाली थी, जहां एक खूबसूरत छोटा सा बागीचा भी था, भली भांति सजाया गया था। बगीचे के बीच संगमरमर की बारह दरी थी। वहीं बेगम की सवारी उतरी। शाम की भीनी सुगंध हवा में भर रही थी। बाग के माली ने सारी बारहदारी को फलों से सजाया था। हुजूर शहजादी आज रात इसी बारहदरी में आराम और तफरीह करना चाहती थी। ख्वाजा सरा और बांदियों ने मसनद चांदनी और गांव तकिए लगा दिए। बेगम मसनद पर लुढ़क गई। कुछ देर आराम करने पर बेगम ने दूल्हा भाई को हुक्म दिया, वो हिंदू राजा जो सवारी के साथ है उसे हुक्म दो कि हमारे यहाँ मुकीम रहने तक अपने पहरे चौकी रखे और अमीर नजावत खां सराय के बाहरी हिस्से में अपने सिपाहियों सहित चला जाए। शहजादी का हुक्म दोनों उमरावों को पहुंचा दिया गया। दोनों ने भेद भरी निगाहों से एक दूसरे को देखा। तलवार की मूठ पर दोनों का हाथ गया और क्षण भर में दोनों एक दूसरे को खूनी नजरों से देखने लगे। नजावत खान ने बालिश्त भर तलवार म्यान से खींच ली और गुस्से भरी आवाज में शेर की तरह गुर्रा कर कहा, खुदा की कसम, मैं यह हरगिज बर्दाश्त नहीं कर सकता कि एक काफिर को मुसलमान के बराबर रुतबा दिया जाए। मैं चाहता हूं कि इसी वक्त तेरे दो टुकड़े करके तेरा गोश्त कुत्तों को खिला दूं।
चाहता तो मैं भी यही हूँ कि इसी वक्त तुम्हारा सर भुट्टे की तरह उड़ा दूं, मगर बेहतर यही है कि अभी आप जनाब नजावत अली खां बहादुर चुपचाप अपनी नौकरी ठंडे ठंडे बजाएं, जैसा कि हुजूर शहजादी का हुक्म है। और सुबह तक भी आपके यही इरादे और दमखम रहे तो फिर हम दोनों को अपने अपने इरादे पूरे करने की बहुत गुंजाइश है। नजावत खान ने इसका कोई जवाब नहीं दिया। वह गुस्से से होंठ चबाता हुआ चला गया। राव छत्रसाल तनिक हटकर अपने घोड़े पर बैठ गया। चांदनी रात थी और बारह दरी के बाहरी चमन में शहजादी अपनी खास लौंडियों के बीच मसनद पर पड़ी अपनी प्रिय अंगूरी शराब पी रही थी। यूं तो उसके लिए फ्रांस, कश्मीर और काबुल से कीमती शिराजी और इस्तांबुल मंगाई जाती थी, परंतु उसके अपने शौक की प्रिय वस्तु वह थी जो खास उसकी नज़रों के सामने अंगूर में गुलाब और बहुत से मेवे डालकर बनाई जाती थी। यह अति सुगंधित और स्वादिष्ट होती थी और बेगम जब जब खुश होती इस शराब के जाम पर जाम चढ़ाती थी। पर आज वह बहुत खुश तो न थी। बहुत सी चिंताएं उसके मस्तिष्क को परेशान कर रही थीं। इतनी बड़ी मुगल सल्तनत की राजनीति में वह सक्रिय भाग लेती थी, उसी का सरदर्द थोड़ा न था, परंतु इस समय तो उसे अपनी ही एक चिंता ने आ घेरा था। इसी से मुक्त होने के लिए वह किले के भारी वातावरण को छोड़कर यहाँ चली आई थी। अकबर बादशाह के समय से ही यह दस्तूर चला आ रहा था कि मुगल बादशाहों के खानदान की शहजादियां शादी नहीं कर पाती थीं। इससे उनके गुप्त प्रेम होते रहते और मुगल हरम का वातावरण हमेशा दूषित रहता था। परंतु दारा शहजादी का विवाह नजावत खां से करने की इच्छा प्रकट कर चुका था। वह शहजादी को प्रेम करता था। बहुत दिन से बल्ख बुखारा और मुगल खानदान में चकचक चल रही थी। वह चाहता था कि यदि दोनों खानदानों में रिश्ता हो जाए तो यह पुरानी शत्रुता जाती रहे, परंतु इस शादी में बहुत बाधाएं थीं। प्रथम तो बादशाह ही यह शादी करने को राजी नहीं होते थे। उन्होंने उनके साले शाइस्ता खां को समझा दिया था कि यदि यह शादी की गई तो अवश्य ही नजावत खां को शहजादों का रुतबा देना पड़ेगा, जबकि वे इस समय चाकर से अधिक का दर्जा नहीं रखते। फिर शाह बलख में लड़ने के मंसूबे भी अभी थे और इसके राजनीतिक कारण भी बने ही हुए थे। दूसरी बड़ी बाधा यह थी कि शहजादी हिंदू राजा बूंदी के छत्रसाल को चाहती थी। उन दिनों राजपूतों से मुगल खानदान में रिश्ते होते थे। अभी तक अनेकों राजाओं की बेटियां मुगल हरम में आई थीं, परंतु कोई मुगल शहजादी किसी राजपूत के घर नहीं गई थी। अब तक किसी राजपूत सरदार का खुल्लम खुल्ला शादी करके रनिवास में एक शहजादी को ले जाना बहुत ही कठिन और अव्यवहार्य था। फिर मुगल अदब कायदे तो ऐसे थे कि बड़े से बड़े हिंदू राजा को मुगल शहजादियों के सामने भी उसी तरह झुकना पड़ता था जैसे बादशाह के सामने। ऐसे हालत में इन शादियों से मुगल रुआब में भी कमी आने को थी।
परंतु प्रीति की कटारी का घाव जब खा लिया जाता है तो फिर इन सब बातों पर विचार नहीं किया जाता। शहजादी इस राजपूत के प्रेम में दीवानी थी और यह बात नजावत खां और छत्रसाल दोनों ही जानते थे। इसी से वे एक दूसरे को खूनी आंखों से देखते थे। इसी मामले में एक तीसरा शिगुफा भी था, दूल्हा भाई, जो शायद अभी बेगम की उम्र से कुछ कम ही था, परंतु बेगम की मोहब्बत का दम भरता था। वो इतना मूर्ख था कि शहजादी के विनोद और कृपाओं को प्यार की दृष्टि से देखता था। वह सोचा करता था कि बेगम से शादी कर लेने पर संभव है कि वह भी बादशाह बन जाए। कभी कभी वह डिंगे भी हाँकता और उसकी खूब हंसी भी होती थी। एक बार शहजादी ने उसे खानजादा का खिताब दिया और उसकी जिद से उसे इलम और शाही मरातिब रखने का अधिकार भी दिया। उसे शाही सिपह सालारों की भांति पदवी देकर सवारों का सरदार भी बना दिया। एक दिन वह बेगम के महल को जा रहा था कि सामने से महावत खां सिपह सालार आते मिल गए। जब वे दोनों पास पास से गुजरे तो जुलूस के सैनिकों में झगड़ा हो गया। उधर महावत खां ने उसके झंडे को देखा तो अपना इलम तय कर लिया और बिना झंडे के शाही हुजूर में जा पहुंचा। जब बादशाह को इसकी सूचना मिली तो उसने इसका कारण पूछा। महावत खां ने कहा, हुजूर जहां पना हमारा समय तो बीत चुका, अब तो मर्तब इलम उड़ाते हैं। जब बादशाह को सब बातें मालूम हुई तो क्रोध में आकर उन्होंने खानजादा साहब का इलम तुड़वा दिया। खानजादा ने शहजादी के सामने बहुत रोना रोया, पर उसका कोई फल न निकला। फिर भी वह शहजादी का प्रिय पार्षद बना हुआ था और शहजादी उस सुंदर मूर्ख को अपनी इच्छाओं की पूर्ति का माध्यम बनाई हुई थी। वह शहजादी के खानगी मामलों का दरोगा अफसर था। दैवयोग ही कहिए कि इस समय शहजादी के ये तीनों चाहने वाले एक ही स्थान पर हाजिर थे। तीनों ही इस समय शहजादी की विशेष कृपा के इच्छुक थे। बारादरी समूची संगमरमर की बनी थी। उसका फर्श काले और सफ़ेद पत्थरों का बना हुआ था। दीवारों पर रंग बिरंगे पत्थरों की सुंदर पच्चीकारी की गई थी। थोड़ी ऊंचाई पर कदे आदम आईने लगे थे और फर्श पर नर्म ईरानी कालीन बिछे थे। उन पर हाथी दांत का काम था और जरवफ्त का चंदोजा तना था, जिसमें मोतियों की झालर टंगी हुई थी। पलंग पर मखमली गद्दा, तोशक और मसनदें लगी थी, जिन पर निहायत नफीस जरदोजी का काम हो रहा था। सामने करीने से चौकियों पर ढेर के ढेर फूल, इत्र और अनेक प्रकार की सुगंध तथा श्रृंगार की वस्तुएं रखी हुई थीं। मसनद पर अलसाई देह लिए शहजादी अकेली बैठी थी। बाहर नंगी तलवार लिए तातरी बांदियों का पहरा था। इसी समय हंसते हुए दूल्हा भाई ने आकर सोने के प्याले में शिराजी पेश की। बेगम ने आंखें तरेर कर कहा, यह क्या? वह हमारी पसंद की चीज अंगूरी शराब कहाँ है?
हज़रत, एक प्याला इस शिराजी का भी तो पहले नोश फरमा कर ईरान के बादशाह को ममनून कीजिए, जिसने यह कीमती शराब बड़े शौक से काबुल के अमलदार के मार्फत हुजूर की खिदमत में भेजी है। यह क्या हमारी उस खास नियामत से बढ़कर है, जिसे खास हमारे हकीम अंगूर में गुलाब डालकर तैयार करते हैं? तुम तो उस नियामत को चख चुके हो दूल्हा मियाँ। हुजूर के तौलिफे से यह नायाब शराब मैंने पी है। बेशक उसका मुकाबला तो आब हयात भी नहीं कर सकता। मगर हुजूर शहजादी, ज़रा उस कमबख्त शाह ईरान का भी तो दिल रख लीजिए। बड़ी बड़ी उम्मीदें बांध कर उस मरदूद ने यह कीमती तोहफा भेजा है। शहजादी ने हंसकर कहा, शाह अब्बास ऐसा बादशाह नहीं है जिसे मरदूद कहा जा सके। बस हमें उसकी खातिर बरस चश्म मंजूर है। इसके अलावा हम तुम्हें भी ममनून किया चाहती हैं। इसी से बखुशी यह प्याला मंजूर करती हैं। शुक्र खुदा का, शहजादी को इस गुलाम के कद्र का भी ख्याल है। मैं तो एकदम नाउमीद हो गया था। किस फ़िक्र में? जाबख्शी पाऊँ तो अर्ज़ करूँ कि हुजूर शहजादी की नज़र इनायत इस कमनसीब पर अब पहले जैसी नहीं रही। तो दूल्हा मियाँ अब तुम भी बड़े हो गए हो, बच्चे नहीं हो, फिर हम तो तुमसे खुश ही हैं। शहजादी ने प्याला खाली किया और दूल्हा मियाँ ने उसे दोबारा भरकर शहजादी की ओर आगे बढ़ाते हुए कहा, बेअदबी माफ़ हो बेगम, गुलाम बड़ा हो या तो खुदा की कारस्तानी है, कुछ गुलाम की तकसीर नहीं। और अब तो गुलाम को यह बात समझ में भी आ गई है कि हुजूर जो इस नाचीज को खुश रखने की इनायत करती हैं, वह बहुत नाकाफ़ी है, जा नसीर ज़्यादा की उम्मीद रखता है। शहजादी खिलखिलाकर हंस पड़ी और उसने कहा तो बेहतर है तुम अपने दिल का इजहार खुल कर करो, हम उस पर गौर करेंगी। तो अर्ज़ करता हूँ हुजूर शहजादी कि उस तुर्क मरदूद नजावत खां की आँखें मुझे कतई पसंद नहीं और ना ही वह काफिर हिंदू राजा मुझे पसंद है, जिसे आज सवारी के वक्त बीड़ा शाही इनायत करके और सवारी के साथ रहने का हक देकर सरफराज किया गया। उसने तीसरा प्याला शहजादी की ओर बढ़ाकर कहा। शहजादी ने हंसती हुई आँखों से उसकी ओर देखकर कहा, वल्लाह तो तुम इन दोनों नापसंद आदमियों के साथ किस तरह पेश आना चाहते हो? मैं दोनों से दो दो हाथ करना चाहता हूँ। इश्क के मैदान में एक दो तीन नहीं रह सकते शहजादी। बेहतर, तुम्हारी तजवीज़ हम पसंद करती हैं और इस विषय में उन दोनों को कुछ ज़रूरी हुक्म भी देना चाहती हूँ। बस तुम अमीर नजावत खां को इसी वक्त मेरे हुजूर में भेज दो और तुम इत्मीनान से आराम करो।
शहजादी ने मुस्कुराकर दूल्हे मियाँ की ओर देखा। दूल्हा मियाँ, जो शहजादी के लिए विनोद की वस्तु था, अपने को शहजादी के प्रेमियों में से एक समझता था, इस बात से खुश नहीं हुआ। उसने धीरे से कहा, क्या हुजूर शहजादी को एक प्याला अंगूरी शराब पेश करूं, जिसकी कि हुजूर हद दर्जे की शौकीन है? यकीनन वह प्याला दूल्हा मियाँ तुम्हारे हाथ से हम नोश फरमाएंगी। दूल्हा खुश हो गया। उसने प्याला शहजादी को पेश किया और शहजादी ने प्याला हाथ में लेकर इशारे से ही उसे कह दिया कि हुक्म की तामील हो। विवश दूल्हा मियाँ उस आनंददायक सोहबत को छोड़कर उठे और जाकर अमीर नजावत खां को बेगम का हुक्म सुना दिया। बेगम ने धीरे धीरे प्याला खाली किया और मसनद पर लुढ़क गई। इस वक्त वह मौज में थी और अच्छे अच्छे विचार उनके हृदय को आनंदित कर रहे थे। वह सोच रही थी, नंबर एक रुखसत हुए और नंबर दो की आमद है। इसी समय नजावत खां ने आकर शहजादी को कोर्निश की और दो जानू होकर शहजादी के सामने बैठ गया। यद्यपि यह मुगल दस्तूर और अदब के विपरीत था, लेकिन प्यार मोहब्बत के मामले में अदब और लिहाज चलता नहीं है। शहजादी ने अमीर को पान देकर कहा, अमीर खुशवक्त, इत्मीनान से बैठिए। नजावत खां उसी तरह दो जानू बैठा रहा। उसने पान लेकर शहजादी को सलाम किया और कहा, शहजादी, अब कब तक मैं जलता रहूं? तुम्हें क्या तकलीफ है दिलवर? अब वादा पूरा होना चाहिए और नाचीज को शहजादी को प्यार करने का हक मिलना चाहिए। ओह, तुम्हारा मकसद निकाह से है? शहजादी ने एक फूल के गुच्छे से खेलते हुए कहा। बेशक हुजूर शहजादी और वालिद अहद ने मुझसे वादे किए हैं, लेकिन ये सब तो पुरानी बातें हैं जाने मन। मुगल शहजादियों की तो शादी ही नहीं होती। क्यों नहीं होती? क्या आपने सुना नहीं कि मामू शाइस्ता खान ने जहांपना को इसकी वजह बताते हुए कहा था कि अगर ऐसा कुछ हुआ तो जिस अमीर से शादी की जाएगी उसे शहजादों के बराबर रुतबा देना पड़ेगा। लेकिन खुदा के फजल से मैं भी तो बल्ख का शहजादा हूँ। तो शहजादा साहब, हमें इससे कब इनकार है? हमारी नज़र इनायत पर आप शाकी न हो। शाकी नहीं हूँ, मगर जो बात हो ही नहीं सकती उसके लिए हम बादशाह सलामत से अर्ज भी कैसे कर सकती हैं? लेकिन शहजादी, आप तो सल्तनत की मलिका हैं, जहाँ पना क्या आपकी बात भी टाल सकते हैं? फिर भी एक हिंदुस्तान के बादशाह की लड़की की शादी नामुमकिन है, तो फिर गुनाह से क्या फ़ायदा? क्या तमाम हिंदुस्तान के बादशाह की शहजादी भी गुनाह कर सकती है? शहजादी, हिंदुस्तान के बादशाह के ऊपर एक दिनों दुनिया का बादशाह भी है।
वह आम लोगों के लिए है। क्या यह भी कभी मुमकिन है कि मुगल शहजादी एक अदना मनसबदार की ताउम्र लौंडी बनकर रहे? लेकिन शहजादी, बस खामोश, हम ऐसी बातें सुनने के आदि नहीं हैं। बस हम अपनी खुशी से जिस कदर इनायत तुम पर करें, उतने में ही तुम आसूदा रहो। मगर मेरी भी तो कुछ ख्वाहिशात हैं। हाँ होंगी, पर फिलहाल हम उस पर गौर नहीं कर सकती। तुम्हारी इल्तजा से हमने आज यहाँ बारादरी में मुकाम किया और तुमसे मुलाकात की। हम चाहती हैं कि आइंदा अपने इरादों को आप काबू में रखो। तो हुजूर, मेरी एक अर्ज़ है। अर्ज़ करो। तो मुझे भी अमीर मीर जुमला के साथ दक्कन भेज दीजिए, ताकि अपनी आंखों से मैं वह सब न देख सकूं जिसे देखने का मैं आदी नहीं हूं। तुम्हारा मकसद क्या है? शहजादी वह काफिर हिंदू राजा जिसमें हुजूर खास दिलचस्पी ले रही हैं, मैं उसे कल कत्ल कर दूंगा और दक्कन चला जाऊंगा और फिर कभी आपको मुंह न दिखाऊंगा। नजावत खां तेजी से उठकर चल दिया। बाहर आकर उसने देखा खानजादा साहिब सामने हाजिर हैं। खानजादा ने आगे बढ़कर कहा, आदाब अर्ज़ है मनसबदार साहिब, कहिए शहजादी से शादी तय हो गई? नजावत खान ने घृणा और क्रोध में भरकर कहा, मरदूद नामाकुल, तेरा सर धड़ से अलहदा कर दूंगा। बदखुशी मनसबदार साहिब, मगर शादी का जुलूस देख लेने के बाद। वह हंसता हुआ एक ओर चला और नजावत खान दांव पेच खाता दूसरी ओर। शहजादी कुछ देर फूलों के एक गुलदस्ते को उछालती रही। कुछ देर बाद उसने दस्तक दी। चांदनी खूब चटक रही थी और बेगम अंगूरी शराब के नशे में मस्त थी। उसका शरीर मसनद पर अस्त व्यस्त सा पड़ा था, आंखें नशे में झूम रही थी। उसकी प्यारी विश्वासिनी बांदी हुस्न बानो और खास ख्वामजा रुस्तम उसकी खिदमत में हाजिर थे। इस समय आधी रात बीत रही थी। ठंडी सुगंधित हवा चल रही थी। उसने एक बार घूर्णित नेत्रों से इधर उधर देखा और रुस्तम की ओर देखकर कहा, वो हिंदू राजा चौकी पर मुस्तैद है ना? जी हाँ खुदावंद। तो उसे हमारे रूबरू हाजिर करो, अपनी मेहरबानियों से हम उसे सरफराज किया चाहती हैं। रुस्तम सिर झुकाकर चला गया। बेगम ने गर्दन झुकाकर हुस्न बानो की ओर तिरछी नज़र से देखकर कहा, क्या तू उस हिंदू राजा की बाबत कुछ जानती है? सिर्फ इतना कि वो एक दयावान और नेक रईस है। बस। खूबसूरत और बांका भी एक ही है। हरामजादी, क्या तेरी तबीयत उस पर मायल है? बेगम ने उत्तेजित होकर हाथ का गुलदस्ता बांदी पर दे मारा। बांदी ने जमीन तक झुककर बेगम को सलाम किया और कहा, एक प्याला शिराजी दूं सरकार? दे, गुलाब और इस्तंबुल भी मिला।
बांदी ने स्वादिष्ट शराब का प्याला तैयार करके बेगम के हाथों में दे दिया। शराब पीकर बेगम ने कहा, तू किसी ऐसे मुसब्बिर को जानती है जिसने इस तेरे बाकी हिंदू छैला की तस्वीर बनाई हो? जानती हूँ खुदाबंद। तो सुबह उसकी तस्वीर के साथ उसे हाजिर करना। जा भाग अभी। बेगम ने प्याला फिर उस पर फेंका और मसनद पर उढंग गई। इसी समय रुस्तम ने राव छत्रशाल के साथ आकर सलाम किया। छत्रशाल ने आगे बढ़कर बेगम को कोर्निश की। बेगम ने तिरछी नज़र से ख्वाजसरा की ओर देखा। ख्वाजसरा चुपचाप सलाम करके वहां से खिसक गया। अब एकदम एकांत पाकर बेगम ने कहा, खुदा का शुक्र है, बैठ जाइए। उसने मसनद की ओर इशारा किया, पर यह तरुण राजपूत एक कदम आगे बढ़कर ठिठक कर खड़ा हो गया। उसने कहा, शहजादी, बेहतर है मुझे अपनी नौकरी बजाने का हुक्म हो जाए। मेरे प्यारे राजा, यह तुम क्या कह रहे हो? तुम्हारी ऐसी ही बातों से मेरा दिल टुकड़े टुकड़े हुआ जाता है। शहजादी ने अपनी बड़ी बड़ी आंखें उठाकर राजा की ओर देखा और मीठे स्वर में कहा, आज हम बहुत खुश हैं और उम्मीद है कि इस चमेली सी चटकती चांदनी का लुत्फ उठाने में राव छत्रशाल दरेग न करेंगे। तरुण राजा अपनी जगह पर ही खड़ा रहा। शहजादी की शराब से लाल आंखें और भी लाल हो गईं, परंतु उसने मन के गुस्से को रोक कर कहा, जाने मन, हमारे पास यहाँ मसनद पर बैठकर हमें सेहत बख्शो। मुझे अफसोस है शहजादी, मैं ऐसा नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकते दिलवर? यह मेरे दीनों ईमान के खिलाफ है। लेकिन हमारी खुशी है, हम तुम्हें दिल से चाहती हैं। मैं नाचीज राजपूत हुजूर शहजादे की इस इनायत का हकदार नहीं हूँ। तो तुम हमारी हुक्म उदूली की ज़रूरत करते हो। हुक्म दीजिए कि मैं चला जाऊं। इस चांदनी रात में, इस फूलों की महकती फिजा में मेरे प्यारे राजा, क्या तुम नहीं जानते कि हम तुम्हें दिल से चाहती हैं, तुम्हें दिली मोहब्बत रखती हैं? तुम्हें डर किस बात का है जाने मन? कहो वही हम करेंगे जिसमें तुम्हारी खुशी हो। शहजादी, मुझे चले जाने की इजाज़त दीजिए और फिर कभी ऐसा कलमा जबान पर न लाइए, यही मैं चाहता हूँ। और हमारी मोहब्बत? उस पर शायद मनसबदार नजावत खां का हक है। ओह, समझ गई, तुम्हें रश्क होता है दिलवर, लेकिन हम तुम्हें चाहती हैं, सिर्फ तुम्हें। तुम मेरे दिलवर हो।
जिस दिन मैंने पहली बार झरोखे से तुम्हें घोड़े पर सवार आते देखा, जिसकी टाप ज़मीन पर नहीं पड़ती थी और तुम उस पर पत्थर की मूर्ति की तरह अचल बैठे थे, तभी से तुम्हारी वह मूर्ति मेरे मन में बस गई है दिलबर। उस दिन तुम्हें देखकर मैं अपने आप को भूल गई। तभी से हमारा दिल बेचैन है। हम तुम्हें अपने आगोश में बैठाकर खुशहाल होना चाहती हैं। कई बार हमने तुम्हें बुलाया, तुमने आने से इनकार कर दिया। मैंने कितने तोहफे भिजवाए, तुमने सब लौटा दिया। आज हमने तुम्हें पाया है, अब आकर हमारे पास बैठो। हम अपने हाथ से तुम्हें इत्र लगाएंगे, तुम्हें प्यार करेंगे और अपने दिल की आग बुझाएंगे। हजरत बेगम साहिबा, इस वक्त आपकी तबीयत नासाज है, मैं जानता हूँ। बेगम शेरनी की तरह गरज उठी। तुम्हारी यह हिमाकत, हमारी आरज़ू, हमारी मोहब्बत को ठुकराओ। क्या तुम नहीं जानते कि हमारे गुस्से में पड़कर बड़ी से बड़ी ताकत को दोज़ख की आग में जलना पड़ता है? लेकिन राजा पर इस बात का कोई असर नहीं हुआ। उसने बेगम की किसी बात का जवाब नहीं दिया। उसने मस्तक झुकाकर बेगम का अभिवादन किया और तेजी से चल दिया। बेगम पैर से कुचली हुई नागिन की भांति फुफकारती हुई मसनद पर छटपटाने लगी। राजा के बाहर आते ही दूल्हा ने सलाम करके हंसते हुए कहा, मुबारक राजा साहेब मुबारक, शहजादी का प्रेम मुबारक। राजा का हाथ तलवार की मूठ पर गया और दूल्हा भाई हंसता हुआ भाग गया। कहानी सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, ऐसी और भी kahaniyan सुनने के लिए आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। जल्द मिलूंगी ऐसी और भी कहानियों के साथ। नमस्कार।